सभी व्यूअर्स को मेरा हृदय से प्रणाम। आशा करता हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। मेरा नाम है लवकुश मिश्रा और मैं आप सभी का आपके अपने चैनल SST वाले गुरुजी पर स्वागत करता हूं। तो आइए बिना समय को बर्बाद किए हुए हम अपने topic को समझते हैं। आज का हमारा topic है long answer question, class tenth का बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। 5 marks का होता है, पेपर में सबसे ज्यादा वेटेज रखता है। और जनरली क्या होता है, हम इस पर फोकस नहीं करते और फिर इम्तिहान में नहीं आता है, तो ये बड़ा सेक्शन ले जाएगा। अगर लॉन्ग क्वेश्चन इम्तिहान में नहीं आया तो ये ज्यादा मार्क्स गंवाएगा, इसीलिए इस पर भी ध्यान देना जरूरी है। आज हम बात करेंगे कैसे लॉन्ग क्वेश्चन के बारे में, जो कि एग्जाम में बहुत ज्यादा बार आ चुका है और आगे भी इसकी आने की संभावना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Chapter है Nationalism in Europe का। क्वेश्चन है, what steps did the French revolutionaries take to create a sense of collective identity among the French people? एक और तरीका है, Why do we call French Revolution as the first clear expression of nationalism? What was the role of French revolutionaries in it? देखिए, क्वेश्चन का काम है भेस बदल बदल करके इम्तिहान में आना, लेकिन हमारा काम क्या है, क्वेश्चन को पहचानना। अगर आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट क्लियर है, क्वेश्चन किसी भी तरीके से आ जाए, आपको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। आप क्वेश्चन को रिकॉग्नाइज करिए और अपनी पढ़ी हुई चीजों को याद करिए और क्वेश्चन पर तुरंत अटैक कर दीजिए, खत्म कर देना है उसे। और भी कई तरीके से ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है, लेकिन यहां पर हमने दो मेन तरीके बताए हैं आपको। हो सकता है और लैंग्वेज चेंज कर दे Cbse, लेकिन आपको विचलित नहीं होना है। जो मैं आंसर आपको बताने जा रहा हूं अभी, वही आंसर आपको लिखना है, क्वेश्चन किसी भी तरीके से आए। इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि french revolutionaries ने कौन-कौन से स्टेप्स लिए थे फ्रांस के नागरिकों में अपनेपन का भाव उत्पन्न करने के लिए। अगर लोगों के अंदर देशभक्ति की भावना आपको भरनी है तो ये तुरंत तो हो नहीं जाएगी, इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, कुछ प्रोसेस होता है, कुछ चीजें करनी पड़ जाती हैं। और जो चीजें, जो स्टेप्स लिए जाएंगे, यही तो हमसे क्वेश्चन में पूछे गए हैं। तो इन चीजों को वन बाय वन पढ़ेंगे। हमने पॉइंट्स बनाए हुए हैं यहां पर, एकदम पॉइंट टू पॉइंट चलेंगे। हम सब जानते हैं कि french revolution में क्या हुआ था, क्लास नाइन्थ में हमने पढ़ा हुआ है कैसे लोगों ने राजा की सत्ता से निकल करके सत्ता को नागरिकों के हाथ में दिया। मोनार्की से निकल करके कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की पे आए थे, राजा को फांसी की सजा दी गई थी।
सब कुछ खत्म किया गया था, जितनी भी उसके पास डेस्पोटिक पावर्स थी। लोगों की भीड़ निकलती है और बास्तील के किले का विध्वंस कर देती है, एकदम उसको तहस नहस कर देती है। लेकिन ये सब हुआ कैसे? लोगों के अंदर इतनी ताकत आई कैसे? स्टेप बाय स्टेप समझेंगे कि कैसे लोगों के अंदर इतनी ताकत आ गई और वो फ्रांस को अपना देश समझने लग गए। पॉइंट नंबर वन है internal customs duties and dues were abolished. France में क्या हुआ करता था? बहुत सारे कस्टम ड्यूटीज लगती थी, बहुत सारे टैक्स लगते थे। ये सब चीजें इंटरनली इतनी ज्यादा थी कि जितने भी लोग व्यापारी थे या फिर जो लोग ट्रैवल वगैरह करते थे उनको बड़ी प्रॉब्लम होती थी। तो french revolutionaries ने क्या किया कि इसको एबॉलिश कर दिया, खत्म कर दिया। इंटरनल कस्टम ड्यूटीज को, ड्यूज को, इन सब चीजों को खत्म कर दिया गया ताकि लोगों को ट्रेड में आराम रहे, थोड़ा सहूलियत हो जाए उन्हें, वरना लोग टैक्स ही देते रहते थे क्योंकि राजा इतने टैक्स लगाया हुआ था जनता के ऊपर। तो इन्होंने उन सब चीजों को खत्म कर दिया। पॉइंट नंबर टू है a uniform system of weights and measures was adopted. France में क्या है, कोई यूनिफॉर्मिटी नहीं है, कोई समानता है ही नहीं। अलग अलग जगह पर अलग अलग वेट्स चल रहे हैं, अलग अलग जगह पर अलग अलग मेजरमेंट का सिस्टम चल रहा है। कहीं एक किलो में एक हजार ग्राम है, कहीं एक किलो में आठ सौ ग्राम है, कहीं एक किलो में पाँच सौ ग्राम ही है। मतलब अपनी अपनी जगह का अपना अपना सिस्टम। एक मीटर में कहीं कपड़े का मान अलग है तो कहीं पर अलग है, एक लीटर की कहीं वैल्यू अलग है तो कहीं वैल्यू अलग है। इन सब चीजों को खत्म किया गया, एक uniform system of weight and measurement को एडॉप्ट किया गया ताकि पूरी कंट्री में एक समान वैल्यूज चल सकें, कोई भी डिस्क्रिमिनेशन ना हो, कोई कंफ्यूजन ना हो लोगों के अंदर। पॉइंट नंबर थ्री है French common language of the nation. French language को इन्होंने क्या किया, कॉमन लैंग्वेज बना दिया पूरे नेशन की। बोल दिया कि अब भैया फ्रांस में सब लोग केवल फ्रेंच लैंग्वेज बोलेंगे। उसी के नीचे हमने लिखा हुआ है रीजनल डायलेक्ट्स डिस्करेज्ड। डायलेक्ट्स का क्या मतलब होता है? क्षेत्रीय बोलियां, उपबोलियां, जो आपके यहां लोकल लैंग्वेजेस वगैरह चलती हैं, उनको क्या किया गया, उनको डिस्करेज किया गया, उनको हतोत्साहित किया गया। बोला गया कि नहीं नहीं फ्रेंच बोलिए, फ्रेंच, हम लोग सब फ्रेंच बोलेंगे क्योंकि यह दिखाएगा कि हम लोग सब फ्रांस के नागरिक हैं। पॉइंट नंबर फोर है new hymns composed and oaths taken. राष्ट्र के नाम पर भजन रचे गए, स्तुतियां रची गईं, नए नए गाने लिखे गए, लोग उनको गुनगुनाते थे। इससे क्या होता था, इससे उनको लगता था कि अब सब लोग फ्रांस के स्वतंत्रता के लिए लड़ रहे हैं, इंडिपेंडेंस के लिए, हम सब रिवॉल्यूशन में हैं। ओथ्स, ओथ्स का मतलब होता है शपथें, राष्ट्र के नाम पर शपथ ली गई। जैसे आपके यहां नेशनल एंथम होता है, नेशनल सॉन्ग होता है, वैसे ही उन्होंने भी अपने यहां नेशनल एंथम, नेशनल सॉन्ग्स, इन सब चीजों को क्रिएट किया ताकि सब लोगों को एक चीज बताई जा सके और वो सब लोग जुड़ जाएं फ्रांस की रिवॉल्यूशन में।
पॉइंट नंबर फाइव है the idea of la patrie the fatherland and le citoyen the citizen. ये दोनों आइडिया लिया गया, बहुत इंपॉर्टेंट है। ला पत्री क्या है? द फादरलैंड, और ले सिटोयन क्या है? The citizen. ये फ्रेंच टर्म्स है। क्या किया french revolutionaries ने? french revolutionaries ने लोगों को यह एहसास कराया कि फ्रांस जो है वो उनका फादरलैंड है, ला पत्री है। जैसे हम भारत में कहते हैं ना कि भारत हमारी माता है, भारत माता है, वैसे ही वहां पर लोगों को बताया गया कि फ्रांस जो है ये आपका फादरलैंड है, पिता है आपका फ्रांस। मतलब राष्ट्र से क्या किया जा रहा है, लोगों का संबंध स्थापित किया जा रहा है, कनेक्टेड महसूस कर रहे हैं लोग। और लोगों को क्या बोला, लोग हैं ले सिटोयन, सिटीजन है। किसके सिटीजन है? फ्रांस के सिटीजन है। मतलब लोग हैं फ्रांस के नागरिक और फ्रांस है उनका पिता। आपस में एकदम घर जैसा संबंध बना रहे हैं। तभी तो लोग राष्ट्र के लिए मर मिटने को तैयार होंगे ना, जब वो अपना संबंध स्थापित कर पाएंगे राष्ट्र से, तभी तो नेशनलिज्म की फीलिंग आएगी। पॉइंट नंबर सिक्स है new French flag replacing the former royal flag. अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने नया फ्रांस का झंडा बना दिया। पहले क्या हुआ करता था, पहले राजा जी का एक झंडा चलता था जिसको क्या बोला जाता था, रॉयल फ्लैग बोला जाता था। अभी क्या किया इन लोगों ने, अभी इन लोगों ने अपना एक ट्राई कलर फ्लैग बना लिया। नया फ्रांस का फ्लैग है, लोग उसको देख रहे हैं, जुड़ रहे हैं राष्ट्र के नाम पर। ये सब नई नई चीजें करी जा रही हैं ताकि लोग फ्रांस से कनेक्टेड महसूस कर पाए। अब लोग झंडा लेके चलते हैं, उनको गर्व होता है। पहले राजा जी का झंडा लेकर के चल रहे हैं, मन करे चाहे ना करे, अब राजा जी कहे हैं तो चलना पड़ेगा। पॉइंट नंबर सेवन है Estates General was elected and renamed as National Assembly. पहले एस्टेट्स जनरल नाम की एक संस्था होती थी, राजा की संस्था थी, उस पर राजा का पूरा का पूरा कंट्रोल चलता था। अभी क्या किया गया, अभी एस्टेट जनरल को इलेक्ट किया गया और उसका नाम एस्टेट जनरल से बदल करके नेशनल असेंबली रख दिया गया। ये सब पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, लिखते वक्त जरूर ध्यान रखिएगा। नेशनल असेंबली हो गया है नया नाम, किसका, एस्टेट्स जनरल का। पॉइंट नंबर एट है सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम एस्टैब्लिश्ड। क्या किया गया, पूरे के पूरे फ्रांस में एक सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम लगाया गया ताकि सेंटर से कानून बने और सब जगह बराबर से लागू हो सके। अच्छे कानून बनाना है, एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को इंप्रूव करना है ताकि लोगों को बेटर गवर्नेंस मिल पाए। अब फ्रांस किसकी तरफ बढ़ रहा है, धीरे-धीरे डेमोक्रेसी की तरफ बढ़ रहा है। कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की वहां पे लगा दी गई है, लोग बराबर रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो ये कुछ आठ स्टेप्स थे जो कि french revolutionaries ने लिए थे फ्रांस की जनता में नेशनलिज्म की फीलिंग को डेवलप करने के लिए और अपने देश को आजाद कराने के लिए राजा से, जो कि बिल्कुल निरंकुश था, डेस्पोटिक था, किसी की नहीं सुनता था।
तो ये कुछ स्टेप्स आपके एग्जाम में आपको लिखने होते हैं जब आपके में लॉन्ग क्वेश्चन आता है, और आने की इसकी बहुत ज़्यादा उम्मीद है, बहुत इंपॉर्टेंट है। उम्मीद करता हूं कि जितनी भी बातें मैंने आपको इस वीडियो में समझाई हैं वो सारी की सारी आपको समझ में आ गई होंगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे Telegram Channel का लिंक है, आप उसको ज्वाइन करके हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं और अपने डाउट्स हमसे पूछ सकते हैं। अब आपका सोशल साइंस का ही पेपर है तो बिल्कुल मेहनत से पढ़िएगा और सारी इंपॉर्टेंट चीज़ों पर नज़र रखिएगा। मेरी तरफ से आपको आपके पेपर के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। मैं हमेशा भगवान जी से आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।